गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age पे आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तयुगीन संस्कृति का इतिहास का अध्ययन करेंगे। तो देखिएगा, गुप्त काल के बारे में हम काफ़ी कुछ पहले भी पढ़ चुके हैं, अतः आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकें। तो गुप्त काल के बारे में काफ़ी कुछ पढ़ चुके हैं। गुप्त युग की जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देखिएगा, आपको वीडियोज मिलेंगे गुप्त काल से संबंधित और आप परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकेंगे। ठीक है, तो चलो पढ़ते हैं हम गुप्त युगीन संस्कृति। गुप्त काल में सभ्यता और संस्कृति के प्रत्येक क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई तथा भारतीय संस्कृति के विकास को पूर्णतया प्राप्त हुई। ठीक है, गुप्त काल में जो सभ्यता और संस्कृति है उसके उसके जितने भी क्षेत्र थे उनमें बहुत ज़्यादा प्रगति हुई थी, उन्नति हुई थी और संस्कृति के विकास को भी पूर्णता प्राप्त हुई थी। अर्थात संस्कृ जो भारतीय संस्कृति है उसमें भी अच्छा खासा विकास हुआ था। गुप्त युग में भारतीय संस्कृति के विकास को देखते हुए हिंदू संस्कृति को स्वर्ण युग अथवा क्लासिकल युग भी कहा जाता है, अर्थात की संज्ञा भी दी गई है। ठीक है, तो गुप्त काल को स्वर्ण युग और क्लासिकल युग भी कहा गया है। ओके, तो अब पढ़ते हैं हम। सबसे पहले है गुप्त काल में शासन व्यवस्था कैसी थी। तो गुप्त काल में जैसे शासन व्यवस्था, इसके बारे में हम आगे के वीडियोज में अलग से भी पढ़ेंगे, यहाँ पर हम संक्षिप्त रूप से आपको बता रहे हैं। तो देखिएगा, गुप्त काल में सम्राट, अमात्य अथवा मंत्री, केंद्रीय अधिकारी, प्रतिहार एवं पर महाप्रतिहार, महासेनापति, महासांधिविग्रहिक, दंडपाशिक, विनय स्थिति स्थापक, कुमारामात्य के आदि मंत्रियों के पद होते थे। इनके एक एक के बारे में हम आगे के वीडियोज में आपको पढ़ाएंगे अच्छे से। ठीक है, अब देखिएगा प्रांतीय शासन व्यवस्था कैसी थी। तो गुप्त काल में प्रशासन की सुविधा के लिए विशाल गुप्त साम्राज्य अनेक प्रांतों में विभाजित किया गया था। प्रांत को देश, अवनी अथवा भुक्ति कहा जाता था। ठीक है, और गुप्त शासन के प्रमुख प्रांत देखिएगा कौन कौन से थे। सौराष्ट्र, पश्चिमी मालवा जिसे अवंती भी कहा गया है, पूर्वी मालवा, एरण, तीरमुखी, पुंड्रवर्धन और मगध। ठीक है, इन सब के बारे में हम आगे के वीडियोज में आपको विस्तृत तौर से बताएंगे, अतः आप देख हमारे वीडियोज को देखते रहें।
फिर अगला पॉइंट आता है जिला तथा नगर का प्रशासन। तो भुक्ति का विभाजन अनेक जिलों में हुआ था। जिला को विषय कहा जाता था, ठीक है, जिसका प्रधान अधिकारी विषयपति होता था। विषयपति को कुमारामात्य भी कहा गया है। विषयपति की नियुक्ति प्रायः संबंधित प्रांत के ऊपरिक अर्थात राज्यपाल द्वारा ही की जाती थी, परंतु कभी-कभी स्वयं सम्राट ही उनकी नियुक्ति करता था। विषयपति का अपना कार्यालय होता था। कार्यालय के अभिलेखों को सुरक्षित रखने वाले अधिकारी को पुस्तपाल कहा जाता था। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं इन मंत्रियों के बारे में, तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा। विषयपति एक समिति की सहायता से जिले का शासन चलाता था, जिसमें निम्नलिखित सदस्य होते थे। नगर श्रेष्ठी, जो नगर के महाजनों का प्रमुख होता था। सार्थवाह व्यवसायियों का प्रधान। प्रथम कुलिक प्रधान शिल्पी। प्रथम कायस्थ मुख्य लेखक। फरीदपुर ताम्र संख्या तीन में विषयपति के सदस्यों की संख्या बीस मिलती है। विषय समिति के सदस्य विषय महतर कहे जाते थे, ठीक है। प्रमुख नगरों का प्रबंध नगरपालिकाएं चलाती थी। नगर का प्रधान अधिकारी पुरपाल कहा जाता था। वह कुमारामात्य की श्रेणी का अधिकारी होता था। नगर प्रशासन में पुरपाल की सहायता करने के लिए भी एक समिति होती थी। जूनागढ़ लेख से पता चलता है कि गिरनार नगर का पुरपाल चक्रपालित था, जो सौराष्ट्र के राज्यपाल पर्णदत्त का पुत्र था। उसी ने वहां सुदर्शन झील के बांध का पुनर्निर्माण करवाया था। अब देखिएगा अगला आता है गुप्तों की ग्राम शासन व्यवस्था कैसी थी। ग्राम शासन की सबसे छोटी इकाई होती थी, जिसका प्रशासन ग्राम सभा द्वारा चलाया जाता था। ग्राम सभा को मध्य भारत में पंच मंडली तथा बिहार में ग्राम जनपद कहा जाता था। अगला आता है न्याय व्यवस्था कैसी थी। गुप्तकाल की समकालीन स्मृतियों, नारद स्मृति तथा बृहस्पति स्मृति से पता चलता है कि गुप्त युग में न्याय व्यवस्था अत्यधिक विकसित थी। गुप्त युग में प्रथम बार दीवानी तथा फौजदारी अपराधों से संबंधित कानूनों की व्याख्या प्रस्तुत की गई। उत्तराधिकारी उत्तराधिकार संबंधी स्पष्ट एवं विशद कानूनों का निर्माण किया गया था। सम्राट देश का सर्वोच्च न्यायाधीश होता था। वह सभी प्रकार के मामलों के सुनवाई की अंतिम अदालत था। सम्राट के अलावा एक मुख्य न्यायाधीश होता था तथा अन्य अनेक न्यायाधीश होते थे, जो सम्राट के विभिन्न भागों में स्थित अनेक न्यायालयों में न्याय संबंधी कार्यों को देखते थे। अगला आता है सैनिक संगठन। तो गुप्त काल का सैनिक संगठन कैसा था? गुप्त शासकों की सेना विशाल एवं सुसंगठित होती थी। सेना का सर्वोच्च अधिकारी महाबलाधिकृत कहा जाता था, ठीक है। हाथियों की सेना के प्रधान को महापिल्लुपति तथा घुड़सवारों की सेना के प्रधान को भट्टाश्वपति कहते थे। सेना में सामानों की व्यवस्था रखने वाले प्रधान अधिकारी को रणभांडागारिक कहते थे। गुप्तवंशीय सम्राट स्वयं कुशल योद्धा होते थे तथा व्यक्तिगत रूप से युद्धों में भाग लेते एवं सेना का संचालन करते थे। मंत्रियों के लिए भी सैनिक दृष्टि से योग्य होना आवश्यक था। प्रयाग प्रशस्ति में उस समय के कुछ प्रमुख अस्त्र शस्त्रों के नाम इस प्रकार से मिलते हैं। परशु, शंकु, भिंदीपाल, सर, नाराज़ और तोमर। ठीक है? अब देखिएगा गुप्तों की भूमि एवं राजस्व व्यवस्था का इतिहास। गुप्त युग में भूमि पर सम्राट का स्वामित्व होता था। राजकीय भूमि के अतिरिक्त ऐसी भी भूमि थी जिन पर कृषकों का निजी स्वामित्व होता था। मंदिरों तथा ब्राह्मणों को जो भूमि दान में दी जाती थी उसे अग्रहार कहा जाता था, ठीक है? तो मंदिरों एवं ब्राह्मणों को जो भूमि दान में दी जाती थी उस भूमि को क्या कहा जाता था? अग्रहार। इस प्रकार की भूमि सभी करों से मुक्त होती थी तथा इनके ऊपर धारकों का पूर्ण स्वामित्व होता था। अब देखिएगा गुप्तों का सामाजिक जीवन। तो गुप्त युगीन समाज में वर्ण व्यवस्था पूर्ण रूपेण प्रतिष्ठित थी। भारतीय समाज के परंपरागत चार वर्णों, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के अलावा कुछ अन्य जाति भी अस्तित्व में आ चुकी थी। चारों वर्णों की सामाजिक स्थिति में विभेद किया जाता था। वराह मिहिर के अनुसार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र के घर क्रमशः पाँच, चार, तीन तथा दो कमरों वाले होने चाहिए। न्याय व्यवस्था में भी विभिन्न वर्णों की स्थिति के अनुसार भेदभाव करने का विधान मिलता है, परंतु इस समय जाति व्यवस्था उतनी अधिक जटिल नहीं हो पाई थी जितने की पूर्ववर्ती कालों में देखने को मिलती है। ठीक है, अब देखिएगा गुप्तों का आर्थिक जीवन। तो गुप्त राजाओं का शासनकाल आर्थिक दृष्टि से समृद्धि एवं संपन्नता का काल था। कृषि की उन्नति पर विशेष ध्यान दिया गया। अमरकोश में लोहे से बने हल्के फाल के लिए पाँच नाम दिए गए हैं, जिससे पता चलता है कि यह महत्वपूर्ण कृषि उपकरण सर्वसुलभ था तथा इसका उपयोग भूमि जोतने के लिए किया जाता था। ठीक है, अगला आता है धार्मिक जीवन। तो गुप्त राजाओं का शासनकाल ब्राह्मण अर्थात हिंदू धर्म की उन्नति के लिए प्रख्यात था। गुप्त शासक वैष्णव धर्म के अनुयायी थे तथा उनकी उपाधि परम भागवत की थी। उन्होंने वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान किया, परंतु स्वयं नैष्ठिक वैष्णव होते हुए भी उनका दृष्टिकोण पूर्णतया धर्म सहिष्णु था तथा वे किसी भी अर्थ में प्रतिक्रियावादी नहीं थे। उनकी धार्मिक सहिष्णुता एवं उदारता की नीति ने इस काल में विभिन्न धर्मों एवं संप्रदायों को फलने फूलने का समुचित अवसर प्रदान किया था। वे बिना किसी भेदभाव के उच्च प्रशासनिक पदों पर सभी धर्मानुयायियों की नियुक्तियाँ करते थे।
अब देखिएगा साहित्य एवं विज्ञान। तो गुप्त युग में साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई। गुप्त साम्राज्य की स्थापना के साथ <coughs> सॉरी के साथ ही संस्कृत भाषा की उन्नति को बल मिला तथा यह राजभाषा के पद पर आसीन हुई। गुप्त शासक स्वयं संस्कृत भाषा और साहित्य के प्रेमी थे तथा उन्होंने योग्य कवियों, लेखकों एवं साहित्यकारों को राज्याश्रय प्रदान किया। गुप्त युग में विज्ञान की विविध शाखाओं, अंकगणित, ज्योतिष, रसायन, धातु विज्ञान आदि का विकास हुआ। इस समय के प्रसिद्ध गणितज्ञ आर्यभट्ट थे, जिनकी प्रमुख कृति आर्यभट्टियम है। इन्होंने गणित के विविध नियमों का प्रतिपादन किया तथा सर्वप्रथम यह खोज की कि पृथ्वी अपनी धुरी के चारों ओर परिभ्रमण करती है। कला एवं स्थापत्य। गुप्त काल में संपूर्ण उत्तर भारत में हमें अद्भुत कलात्मकता दिखाई देती है। कला के विविध विद्याओं जैसे वास्तु, स्थापत्य, चित्रकला, मृदभांड कला आदि इस युग में विकसित हुई। धर्म एवं कला का समन्वय स्थापित हुआ तथा कला पर से विदेशी प्रभाव क्रमशः अब समाप्त हो गया था। स्तूप तथा गुहा स्थापत्य। स्तूप का शाब्दिक अर्थ ढेर होता है। यह एक गोल टीले के आकार की संरचना है जिसका प्रयोग पवित्र बौद्ध अवशेषों को रखने के लिए किया जाता है। गुप्त काल में ऐसे स्तूपों का विकास काफी किया गया था। गुहा स्थापत्य का भी विकास गुप्त युग में हुआ। ये दो प्रकार की हैं, ब्राह्मण गुहा तथा बौद्ध गुहा। ओके, विदिशा के पास उदयगिरी की कुछ गुफाओं का निर्माण इस युग में करवाया गया है। यहाँ की गुफाएं भागवत तथा शैव धर्मों से संबंधित हैं। उदयगिरी पहाड़ी से चंद्रगुप्त द्वितीय के विदेश सचिव वीरसेन का एक लेख मिलता है, जिससे विदित होता है कि उसने यहाँ एक शैव गुहा का निर्माण भगवान विष्णु के सम्मान में करवाया गया था। उदयगिरी की गुफाएं पूर्णतया उत्कीर्ण नहीं हैं तथा खुदाई तथा पत्थर जोड़कर इन्हें निर्मित किया गया था। अब आता है मूर्तिकला। तो वास्तुकला के समान ही मूर्ति मूर्तिकला का भी गुप्त काल में अत्यधिक विकास हुआ। गुप्त सम्राटों के संरक्षण में भागवत धर्म का पूर्ण विकास हुआ तथा उनकी सहिष्णुता की नीति ने अन्य धर्मों एवं संप्रदायों को फलने फूलने का अवसर प्रदान किया। परिणाम स्वरूप इस काल में विष्णु, शिव, सूर्य, गणेश, स्कंद, कुबेर, लक्ष्मी, पार्वती, दुर्गा, सप्तमातृकाएं आदि विभिन्न हिंदू देवी देवताओं की प्रतिमाओं के साथ साथ बुद्ध, बोधिसत्व एवं जैन तीर्थंकरों की मूर्तियों का भी निर्माण किया गया। अगला आता है चित्रकला। तो वासुदेव शरण अग्रवाल के शब्दों में गुप्त युग में चित्रकला अपनी पूर्णता को प्राप्त हो चुकी थी। गुप्तकाल के पूर्व चित्रकला के उदाहरण बहुत कम मिलते हैं। प्रारंभिक चित्र प्राग ऐतिहासिक युग की पर्वत गुफाओं की दीवारों पर प्राप्त होते हैं। कुछ कुछ गुहा मंदिरों की दीवारों पर भी चित्रकारियां मिलती हैं। गुप्तकाल तक आते आते चित्रकारों ने अपने कला को पर्याप्त रूप से विकसित कर लिया था।
इस युग की चित्रकला के इतिहास प्रसिद्ध उदाहरण आधुनिक महाराष्ट्र प्रांत के औरंगाबाद जिले में स्थित अजंता तथा मध्य प्रदेश के ग्वालियर के समीप स्थित बाध्य नामक पर्वत गुफाओं से प्राप्त होते हैं। इनमें भी अजंता की गुफाओं के चित्र समस्त विश्व में प्रसिद्ध हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्तकालीन संस्कृति के बारे में जानकारी प्राप्त की है, जैसे गुप्त काल का शासन व्यवस्था कैसा था, गुप्त काल की आर्थिक व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था, इन सभी बातों के बारे में हमने संक्षिप्त रूप से जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियोज में हम आपको अलग अलग पॉइंट के बारे में जानकारी प्रदान करते रहेंगे, तो आप बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।